Hello friends, आज मैं आपके लिए एकदम हेल्दी और टेस्टी नाश्ता लेके आई हूँ, जो कि इतना अच्छा बन के रेडी होता है कि आप इसको कभी भी बना के खा सकते हैं। आप कोई गेस्ट आए या आपको चाय के साथ खाना हो या आप कभी भी इसको या ट्रैवल पे जाना हो तो इसको बना के लेके जा सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में और टेस्टी भी लगता है। तो चलिए हम देखते हैं कि ये नाश्ता हम कैसे बनाएँगे। तो सबसे पहले क्या करना है हमें फ्रेंड्स, यहाँ पे मेरा तेल जो है वो गर्म हो चुका है, तो इसमें हमें डाल देना है थोड़ा सा जीरा। उसके बाद यहाँ से यहाँ में हम डालेंगे यहाँ पे थोड़ा सा राई और इसको हम थोड़ा सा चटकने देंगे। उसके बाद यहाँ पे हमें डाल देना है थोड़ा सा हरी मिर्च, ज़्यादा नहीं हमें डालना है, थोड़ा सा ही हमें यहाँ पे हरी मिर्च डालना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये हो चुका है। तो इसमें अब हमें डालना है, मैं यहाँ पे एक गिलास पानी डालूँगी और फिर मैं आधा गिलास और इसमें मैं पानी ऐड करूँगी। बस अब हमें इसमें क्या करना है, मुझे इसमें डाल देना है थोड़ा सा धनिया पत्ता और थोड़ा सा ही हमें, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा हमें इसमें चिली फ्लेक्स डाल देना है और हमें इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करना है। इसमें हम एक उबाल आने देंगे पहले। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसमें एक उबाल आ चुका है। तो अब हमें इसमें क्या करना है, मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक कप, मैं यहाँ पे रागी का आटा ले रही हूँ और इसको ना अच्छे से हमें इस तरीके से मिलाते रहना है ताकि इसमें गुठलियाँ ना पड़े। इसके लिए इसको आप चलाते रहिए। तो इसको हम चलाते रहेंगे पहले। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये एक आटा के डो के फॉर्म में आ चुका है। तो अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे हमें ठंडा होने देना है। तो फ्रेंड अब हमें लेना है, मैं यहाँ पे दो आलू ले रही हूँ जिसको हमने पहले से ही उबाल के रखा था। तो इसको हमें क्या करना है, इसको अच्छे से हमें फोड़ लेना है, या आप मैसर से भी मैश कर सकते हैं, नहीं अगर आलू ठंडा है तो आप हाथ से भी इसको फोड़ सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसको अच्छे से फोड़ लेते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसको हमने अच्छे से फोड़ लिया है। तो अब हमें क्या करना है, मैं यहाँ पे एक प्याज ले रही हूँ जिसको हमने बारीक सा काट लिया है, तो वो हमें डालना है। उसके बाद मैं यहाँ पे डालूँगी हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपना अकॉर्डिंग डालें, आप कितना कम ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पे ढेर सारा धनिया पत्ता डालूँगी, इससे इसका खुशबू भी अच्छा आता है, लुक भी अच्छा आता है। और इसमें हम मैं डालूँगी कलर के लिए थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा मिर्च पाउडर, ज़्यादा नहीं हमें डालना है, थोड़ा सा ही डालना है। और इसमें मैं आधा चम्मच डालूँगी गरम मसाला।
बस इसमें हमें अब इतना ही डालना है और थोड़ा सा मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक डालूँगी और इसको अब अच्छे से पहले हम मिक्स कर लेंगे इस तरीके से। अगर आप आमचूर पाउडर इसमें डालना चाहते हैं, अगर आपको पसंद है तो आमचूर पाउडर इसमें डाल सकते हैं, अगर नहीं पसंद है तो आप उसको स्किप भी कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इसको हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हमें इसमें क्या करना है, हमें छोटा छोटा पोर्शन लेना है, ज़्यादा बड़ा नहीं लेना है इस तरीके से। और इसका मुझे राउंड राउंड इस तरीके से मुझे राउंड राउंड कर लेना है। तो मैं सबको इस तरीके से पहले बना लेती हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसको हमने बना लिया। अब हम इसको साइड करेंगे और अब हमें ले लेना है इसे, और ये एकदम ठंडा हो चुका है। इसको हमें क्या करना है, अपने हाथों से इसको हमें थोड़ा सा इस तरीके से हमें सॉफ्ट कर देना है। जैसे आप रोटी बनाने के लिए आटा गूंदते हैं, सेम तरीके से हमें इसको गूंद के सॉफ्ट कर लेना है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसको हमने बना लिया। अब हमें क्या करना है, इसका हमें थोड़ा थोड़ा पोर्शन लेना है। अब बड़ा छोटा आप अपना हिसाब से इसको कर सकते हैं। मैं इतना बड़ा बड़ा ले रही हूँ और इसको हमें फिर से हाथों से इस ये तरीके से हमें इसको करके इसको राउंड शेप दे देना है इस तरीके से। और इसको हम मुझे क्या करना है, ये एक कटोरी का शेप हम इसे दे देंगे। हम बीच में मोटा रखेंगे और साइड साइड से इसको हम इस तरीके से हम पतला करेंगे। और अब हमें क्या करना है, हमें एक ये आलू वाला लेना है मसाला और इसमें डाल के हमें इसको अच्छे से इस तरीके से हमें पैक कर देना है। तो आप देख सकते हैं हमने इस तरीके से कर दिया है और फिर से हमें थोड़ा इसको चिकना कर देना है और थोड़ा सा हमें इस इस तरीके से चिपटा कर देना। तो आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा बन के रेडी हुआ है। तो मेरे पास जितना है सबको मैं सेम तरीके से बना के रेडी कर लूँगी। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमने इसको बना के रेडी कर लिया है और ये कितना अच्छा बन के रेडी हुआ है। तो अब हमें क्या करना है, तो फ्रेंड्स मेरा तेल जो है ये गर्म हो चुका है। तो अब हम तेल हमें एकदम अच्छे से गर्म करना है। तो अब हम एक एक करके इसमें हम डालेंगे इस तरीके से। एक बार में जितना आए उतना ही डाले, ज़रूरत नहीं है कि पूरा भर दे, नहीं तो क्या होगा ये आपस में चिपक के टूट भी जाएंगे। तो इसके लिए और इसको हम अभी एक मिनट के लिए हम हाई फ्लेम पे करेंगे और जब ये दोनों साइड से लेयर बन जाएगा ऊपर से, उसके बाद हम इसको मीडियम फ्लेम कर देंगे। तो फ्रेंड्स ये एक साइड से हो चुका है, तब इसको हम आराम आराम से इस तरीके से हम पलट लेंगे इसको।
और अब हम मीडियम फ्लेम करके ही इसको हम पकाएंगे, नहीं तो क्या होगा, ऊपर से जल जाएगा, अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो इसके लिए मीडियम फ्लेम करके ही इसको पकाएं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये रेडी हो चुका है। इससे ज़्यादा इसको हमें नहीं पकाना है, यानी नहीं तेल में तलना है। अब मैं इसको पहले निकाल लूँगी और मेरे पास जितना है सबको मैं सेम तरीके से तेल में तल लूँगी। आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा देखने में लग रहा है, ये खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। तो अब इसको हम पहले निकाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये बन के रेडी हो चुका है और कितना अच्छा ये देखने में लग रहा है। ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और एक मैं आपको काट के दिखाती हूँ, यानी तोड़ के दिखाती हूँ। ये एकदम ऊपर से एकदम खास्ता, अंदर से भी आप देख सकते हैं इसका लुक इतना टेस्टी ये लग रहा है देखने में, खाने में भी लगता है। तो इसको एक बार ज़रूर बनाइए और खाइए और मुझे भी बताइए कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। और अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि मेरे लिए आपका एक कमेंट या सब्सक्राइब बहुत ही इम्पोर्टेंट है। थोड़ा सा सपोर्ट कर दीजिएगा। तो तब तक के लिए बाय।